जय माता दी मित्रों, स्वागत है आप लोगों का पुनः एक बार आज के हमारे विशेष कार्यक्रम मार्च 2022 राशिफल, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं धनु राशि के राशिफल के बारे में, कैसा रहेगा धनु राशि वालों का मार्च 2022। तो सबसे पहले जानेंगे कार्य क्षेत्र यानी नौकरी और व्यापार की स्थिति। धनु राशि के जातकों के लिए कैरियर के दृष्टिकोण से यह समय अच्छा रहने वाला है। दसम भाव के स्वामी बुध तृतीय भाव में बृहस्पति और सूर्य के साथ आएंगे, जिसकी वजह से कार्य क्षेत्र में आपकी कार्यकुशलता में बढ़ोतरी होगी। नौकरी पेशा लोगों की दफ्तर में धाक जमेगी, मजबूती आएगी और सहयोगियों की तरफ से आपको सम्मान मिलेगा। आपके प्रदर्शन को देखते हुए अधिकारी आपको नई जिम्मेदारी दे सकते हैं, यानी नई नई जिम्मेदारी आपको मार्च महीने में उठानी पड़ सकती है। आपके लिए प्रमोशन का रास्ता भी बनता हुआ नजर आ रहा है। कर्म क्षेत्र के स्वामी सूर्य व्यक्ति को ताकत और हिम्मत देते हैं। जिस प्रकार आपकी राशि में बुध और सूर्य की युति है, उससे आप दफ्तर में अहम पद पा सकेंगे। आपको ताकत मिलेगी, आपको उन्नति मिलेगी, आपको बेहतर नौकरी का भी ऑफर आपको मार्च महीने में जरूर मिलेगा। या नई नौकरी की तलाश कर रहे लोग या जातकों के लिए यह समय अत्यधिक मजबूत है, यानी प्राप्त होगी। अगर अगर अरसे से नौकरी में कोई अड़चन आ रही है, परेशानी आ रही है, तो इस वक्त वो भी समस्या आपकी दूर हो जाएगी। महीने के उतार में प्रमोशन के लिए भी कोई अच्छा अवसर मिल सकता है। वहीं अगर व्यापारियों की बात करें, बिजनेस की बात करें, तो कारोबार करने वाले जातकों के लिए यह समय सफलता लेकर आया है। कारोबार में पहले किए पहले लिए गए फैसलों का फल आपको प्राप्त होगा। व्यापार में बढ़ोतरी होगी और उसका विस्तार भी होगा। अगर आप विदेश में व्यापार करते हैं तो इस वक्त कामयाबी मिलने के पूरे योग हैं, या विदेशी व्यापार मजबूत होने के पूरे योग हैं। वहीं अगर आर्थिक दृष्टि की बात करें, धन की बात करें, तो आर्थिक दृष्टिकोण से यह समय धनु राशि के जातकों के लिए अच्छा समय साबित होगा। प्रचुर मात्रा में धन की वर्षा होगी। धन धन भाव यानी द्वितीय भाव में उच्च राशि के मंगल और शुक्र और शनि के साथ रहने से इसकी वजह से आपकी आर्थिक दृष्टि, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। ग्रहों का यह योग धन का आगमन कराएगा, आर्थिक लाभ में पूरा सहयोग देगा। शेयर मार्केट में निवेश करने वाले जातकों के लिए यह समय काफी अच्छा रहने वाला है, क्योंकि एकादश भाव का स्वामी शुक्र के द्वितीय भाव में स्थित होने से शेयर बाजार में आपको सफलता या अच्छा फल प्राप्त होंगे। आपको ये भी बता दूं कि जोश में आकर निवेश करने का जोखिम बिल्कुल ना उठाएं। कारोबार और व्यापार में लाभ प्राप्त होगा। पहले से चल रहे कारोबार में विकास होगा। माह के उतार्ध में चतुर्थ भाव में सूर्य का गोचर होने से आपकी आर्थिक स्थिति और भी ज़्यादा मजबूत होगी। इस वक्त व्यापार में बहुत अच्छा लाभ हो सकता है। आपके लिए धन प्राप्ति के कई रास्ते खुलेंगे। व्यापार में निवेश से भी आपको अच्छा खासा फायदा होगा। ये समय आपको पुराने कर्जा चुकाने के लिए भी अच्छा समय साबित होगा।
वहीं अगर स्वास्थ्य की बात करें धनु राशि के, तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से धनु राशि के लिए यह मध्यम समय होगा। छठे भाव में राहु की उपस्थिति होगी या रहेगी, जिसके साथ ही छठे भाव के स्वामी शुक्रदेव द्वितीय भाव में शनि के साथ होंगे। इसकी वजह से स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां आ सकती हैं। आप अपने कार्य के प्रति अधिक अत्यधिक गंभीर होंगे और इस दौरान खान पान पर आपका ध्यान बिल्कुल नहीं रहेगा। स्वास्थ्य में इससे आपको गिरावट देखने को मिलेगी। अनियमित दिनचर्या की वजह से आपको नई बीमारी भी घेर सकती है, इसलिए सतर्क रहने की आपको आवश्यकता है। कुछ जातकों को पुरानी बीमारी पुनः परेशान कर सकती है। आपको मैं बता दूं, इसके लिए आप पौष्टिक आहार ग्रहण करें, भोजन का एक समय विशेष ध्यान रखें, मौसम के असर को नज़रअंदाज बिल्कुल ना करें। छोटी मोटी समस्या भी अगर होती है तो तुरंत डॉक्टर से परामर्श करें। चलिए, तो ये था स्वास्थ्य। अब अगर आगे हम बात करें धनु राशि वालों के लव लाइफ और दाम्पत्य जीवन के, यानी कि मैरिड लाइफ के बारे में, यानी प्रेम जीवन और वैवाहिक जीवन, तो धनु राशि के जातकों के लिए प्रेम संबंधित मामलों में महीने की शुरुआत अच्छी रहेगी। पंचम भाव के स्वामी मंगल के उच्च राशि के होने से आपको फायदा होगा। इसके साथ ही बुध के तृतीय भाव में सूर्य और बृहस्पति के साथ अच्छी स्थिति होने से परिस्थितियां आपके अनुकूल होंगी, आपके फेवर में आएंगी। आपका पार्टनर या लव मेट के साथ प्यार बढ़ेगा, प्रकट होगा और आपस में विश्वास बढ़ेगा। एक दूसरे के साथ वक्त बिताने का अवसर मिलेगा। साथ ही लव मेट के साथ आप छोटी-मोटी यात्रा पर घूमने भी जा सकेंगे मार्च महीने में। संकेत तो ये भी है कि लव मेट के साथ आपका मजबूत रिश्ता शादी के रिश्ते में तब्दील होता हुआ नजर आएगा। इस वक्त कई जातक लव मेट के साथ विवाह करने के निर्णय ले सकते हैं। इस वक्त आपके प्रेम प्रस्ताव को भी स्वीकार किया जाएगा आपके बड़े बुजुर्गों के सामने, आपके माता-पिता के सामने। सप्तम भाव के स्वामी बुध के तृतीय भाव पर बृहस्पति से संयुक्त होने से अविवाहित जातकों को अच्छी खबर मिल सकती है। जो लव लाइफ नहीं जी रहे हैं, अविवाहित हैं, उनके लिए हम बात करें, जिनके विवाह में लंबे वक्त से अड़चने जो आ रही हैं वो खत्म होगी और उनकी शादी तय हो जाएगी। वहीं अगर दाम्पत्य जीवन की बात करें, इस दौरान शादी के लिए अच्छे रिश्तों की भरमार होगी। दाम्पत्य जीवन के लिहाज से भी यह अच्छा समय है। पति पत्नी के बीच अगर कोई विवाद भी है तो या कोर्ट केस भी है तो इस वक्त आपको इनसे सबसे निजात मिलेगी। पति पत्नी फिर से एक दूसरे दूर एक दूसरे के साथ अपनी जो दूरियां हैं वो ख़त्म कर पाएंगे, अपने रिश्तों को मजबूती दे पाएंगे। धनु राशि के जातकों का वैवाहिक जीवन सुखमय रहेगा और पति पत्नी में सामंजस्य पहले जैसा बन जाएगा। वहीं अगर पारिवारिक जीवन की बात करें तो धनु राशि के जातकों का पारिवारिक जीवन इस वक्त बहुत सुखमय होने रहने वाला है। दूसरे भाव में शनि अपनी राशि में स्थित होंगे, इसकी वजह से आपको परिवार में पुनः सहयोग की भावना बढ़ेगी। परिवार में आपका कद बढ़ेगा और परिवार के बीच अपनी अपनी चलाने की पूरी कोशिश रहेगी। परिवार के नेतृत्व देने में आपको सफलता भी प्राप्त होगी।
इस दौरान पहले से चल रहे विवादों से आपको छुटकारा मिलेगा। घर के सभी सदस्यों के साथ आपके संबंध भी मजबूत होंगे। भाई बहनों से दूरियां कम होंगी, आपस में स्नेह बढ़ेगा। दूसरे भाव में शनि, मंगल और शुक्र की युति होने से भी आपको फायदा होगा। आप परिवार को अच्छे मार्ग की ओर ले जाने की पूरी भी कोशिश करेंगे। कुल मिलाकर देखा जाए तो पारिवारिक जीवन काफ़ी अच्छा और सुखद आपका रहने वाला है। वहीं अगर उपायों की बात करें धनु राशि वालों के लिए तो सबसे पहला उपाय वो है भगवान विष्णु की पूजा करें। दूसरा जो उपाय वो है प्रत्येक बृहस्पतिवार को धनु राशि वालों को विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ जरूर करना चाहिए। और अंतिम यानी तीसरा जो उपाय है वो है शनिवार के दिन चींटियों को आटा जरूर खिलाएं। इन तीनों में से अगर कोई भी आप एक उपाय करते हैं, उसे करने से आपको जो मार्च महीने में समस्याएं आने वाली हैं, परेशानियां आने वाली हैं, उनसे मुक्ति मिलेगी और माता रानी का आपके ऊपर आशीर्वाद रहेगा। तो आज के लिए इतना ही। जय माता।